हेलो फ्रेंड्स, मैं धर्मेंद्र अपने यूट्यूब चैनल अमेजिंग पाठशाला में आप लोगों का पुनः स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो लेक्चर में मैं आप लोगों के लिए आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित 1500 से भी अधिक प्रश्नों की सीरीज के तीसरे और आखिरी पार्ट को लेकर आया हूं। यदि दोस्तों आप लोगों ने इसके फर्स्ट और सेकंड पार्ट को आप लोग नहीं देखे हैं तो आप लोग मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें सम्मिलित सभी प्रश्न एक बढ़कर एक हैं जो कि परीक्षाओं में बार-बार पूछे गए हैं और भी आगामी परीक्षाओं में पूछे जाने की प्रबल संभावनाएं हैं। तो आइए दोस्तों, बिना समय गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाले प्रथम अंग्रेज कौन थे? तो दोस्तों कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाले पहले अंग्रेज जॉर्ज यूले थे और इन्होंने दोस्तों अठारह सौ अट्ठासी में हुए इलाहाबाद अधिवेशन की अध्यक्षता किया था। भगत सिंह, राजगुरु एवं सुखदेव को किस केस में फांसी की सजा दी गई थी? तो दोस्तों लाहौर षड्यंत्र केस में भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी की सजा दी गई थी। जब भारत को स्वतंत्रता मिली उस समय ब्रिटेन में किस दल की सरकार थी? तो दोस्तों जब भारत को स्वतंत्रता मिली उस समय ब्रिटेन में श्रमिक दल या फिर लेबर पार्टी की सरकार थी। किस आंदोलन के दौरान गांधी जी को सर्वप्रथम महात्मा कहा जाने लगा? तो दोस्तों चंपारण आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी को सर्वप्रथम महात्मा कहा जाने लगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों All Indian Trade Union Congress के अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे। असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों को जलाने पर किसने महात्मा गांधी को पत्र लिखकर कहा था कि यह निष्ठुर बर्बादी है? तो दोस्तों महात्मा गांधी को पत्र लिखकर रविन्द्रनाथ टैगोर ने यह कहा था कि यह निष्ठुर बर्बादी है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। All India Trade Union Congress अर्थात ए I T U C की स्थापना किस वर्ष हुई? तो दोस्तों All India Trade Union Congress की स्थापना वर्ष 1920 में हुई। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का नेतृत्व करने के लिए चुने गए पहले भारतीय कौन थे? तो दोस्तों कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का नेतृत्व करने के लिए चुने गए पहले भारतीय एम एन रॉय थे। भारत सेवक समाज की स्थापना किसने और कब की? तो दोस्तों भारत सेवक समाज की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने सन 1905 में की थी। भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली किस वर्ष स्थानांतरित की गई? तो दोस्तों भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली सन 1911 में स्थानांतरित की गई थी। किस गोल मेज सम्मेलन में महात्मा गांधी ने इंडियन नेशनल कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था? तो दोस्तों द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी ने इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसने कहा था महात्मा गांधी अहिंसात्मक क्रांति के सौम्य पैगंबर थे? तो दोस्तों लैरी कॉलिंसन और डोमिनिक लेपियर ने कहा था कि गांधी जी अहिंसात्मक क्रांति के सौम्य पैगंबर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। सामाजिक धार्मिक संगठन तत्वबोधिनी सभा का प्रारंभ किसने किया था? तो दोस्तों देवेंद्रनाथ टैगोर ने तत्वबोधिनी सभा को प्रारंभ किया था। भारत में प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों भारत में प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना डी के कार्वे ने किया था और दोस्तों इन्होंने सन 1916 में बम्बई में किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। भारत की प्रथम राष्ट्रीय समाचार एजेंसी कौन थी? तो दोस्तों the Free Press of India Bharat की पहली राष्ट्रीय समाचार एजेंसी थी। भारत की शैक्षणिक नीति में फिल्टरेशन सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो दोस्तों भारत की शैक्षणिक नीति में फिल्टरेशन सिद्धांत के प्रतिपादक लॉर्ड मैकाले थे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। औपनिवेशक भारत के आर्थिक इतिहास को चार चरणों, व्यापारिक पूंजीवाद, मुक्त व्यापार पूंजीवाद, औद्योगिक पूंजीवाद तथा वित्तीय पूंजीवाद में किसने विभाजित किया था? तो दोस्तों आर सी दत्ता ने औपनिवेशक भारत के आर्थिक इतिहास को चार चरणों में बांटा था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। वह कौन से राष्ट्रवादी थे जो योजनात्मक आर्थिक विकास के आधार पर राष्ट्र निर्माण के पक्षधर थे और वह एक इंजीनियर भी थे? तो दोस्तों वह एम विश्वेश्वरैया थे जो योजनात्मक आर्थिक विकास के आधार पर राष्ट्र निर्माण के पक्षधर थे और साथ ही साथ दोस्तों वह एक इंजीनियर भी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मानव के लिए एक धर्म, एक जाति और एक परमेश्वर का नारा किसने दिया था? तो दोस्तों श्री नारायण गुरु ने मानव के लिए एक धर्म, एक जाति और एक परमेश्वर का नारा दिया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संबंध में किसने यह विचार व्यक्त किया? मेरठ का विद्रोह गर्मी की आंधी की भांति अचानक एवं अल्पकालिक था। तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एस एन सेन ने इस विचार से या इस तरह व्यक्त किया था कि मेरठ का विद्रोह गर्मी की आंधी की भांति अचानक एवं अल्पकालिक था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। भारत छोड़ो प्रस्ताव का लेखक कौन था? तो दोस्तों भारत छोड़ो प्रस्ताव का लेखक जवाहरलाल नेहरू थे। The history of the Indian National Congress के लेखक कौन थे? तो दोस्तों doctor B Pattabhi Sitaramayya the history of the Indian National Congress के लेखक थे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। बंगाल विभाजन के विरुद्ध विरोध स्वरूप कौन सा आंदोलन प्रारंभ किया तो गया? तो दोस्तों बंगाल विभाजन के विरोध स्वरूप स्वदेशी आंदोलन को प्रारंभ किया गया था। मुस्लिमों ने अलग राज्य पाकिस्तान के लिए सर्वप्रथम कब आवाज उठाई थी? तो दोस्तों 1930 के अखिल भारतीय मुस्लिम लीग इलाहाबाद अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने अलग राज्य अर्थात पाकिस्तान के लिए सर्वप्रथम आवाज को उठाया था।
जून 1922 में गठित सविनय अवज्ञा आंदोलन की जांच समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन के जांच समिति के अध्यक्ष हकीम अजमल खां थे। मेरी नीति जब से मैं भारत आया हूँ कांग्रेस को नपुंसक बना रही है, यह किसका कथन है? तो दोस्तों यह कथन लॉर्ड कर्जन का है। आगे बढ़ते हैं। चक्कर लगाने वाली देशभक्ति अर्थात पैट्रियोटिज्म इन लोकोमोशन शब्दावली का प्रयोग किसके लिए हुआ था? तो दोस्तों चक्कर लगाने वाली देशभक्ति यह शब्दावली दोस्तों कांग्रेस पार्टी के लिए प्रयोग किया गया था। साइमन कमीशन के विरुद्ध विरोध प्रदर्शन के दौरान लाला लाजपत राय को गंभीर चोटें आईं, जिनके परिणाम स्वरूप अंततः उनकी मृत्यु हो गई। यह घटना कहाँ घटी थी? तो दोस्तों यह घटना लाहौर में घटी थी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग शस्त्र की तरह किया था? तो दोस्तों अहमदाबाद भूख हड़ताल में महात्मा गांधी ने पहली बार इस शस्त्र का प्रयोग किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। किस पेशवा को इतिहास में नाना साहेब के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों बालाजी बाजीराव पेशवा को इतिहास में नाना साहब के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कांग्रेस से पूर्व सर्वाधिक महत्वपूर्ण संगठन कलकत्ता का इंडियन एसोसिएशन था। इसकी स्थापना एस एन बनर्जी तथा आनंद मोहन बोस ने कब किया था? तो दोस्तों कलकत्ता का इंडियन एसोसिएशन जो संगठन था दोस्तों, इसका स्थापना एस एन बनर्जी तथा आनंद मोहन बोस ने सन अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों के लिए, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान किनकी गिरफ्तारी के विरोध में काफी संख्या में निहत्थे लोग अमृतसर के जलियांवाले बाग में तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को इकट्ठे हुए थे? तो दोस्तों डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू तथा डॉक्टर सत्यपाल के विरोध में काफ़ी संख्या में लोग तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को अमृतसर के जलियांवाला बाग में उपस्थित हुए थे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। उन्नीस सौ छह के राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी को राष्ट्रीय नौरोजी के अध्यक्षीय भाषण को उनके स्थान पर किसने पढ़ा था? तो दोस्तों उन्नीस सौ छह के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी के अध्यक्षीय भाषण को उनके स्थान पर गोपाल कृष्ण गोखले ने पढ़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारदौली सत्याग्रह के दौरान बम्बई प्रेसिडेंसी का गवर्नर कौन था? तो दोस्तों बारदौली सत्याग्रह के दौरान बम्बई प्रेसिडेंसी का गवर्नर लेस्ली विल्सन था। भारतीय मुसलमानों में अलीगढ़ आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो दोस्तों भारतीय मुसलमानों में सामाजिक धार्मिक सुधार करना ही अलीगढ़ आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों के लिए, All India Trade Union Congress के बम्बई के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो दोस्तों All India Trade Union Congress के बम्बई के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता लाला लाजपत राय ने किया था।
किसने सुभाष चंद्र बोस को भारतीय देशभक्ति की ज्वलंत अर्थात फ्लेमिंग तलवार कहा था? तो दोस्तों सरोजनी नायडू ने सुभाष चंद्र बोस को भारतीय देशभक्ति की ज्वलंत तलवार कहा था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जो कि है किसके सुझाव पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था? तो दोस्तों लॉर्ड इरविन के सुझाव पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था। महात्मा गांधी के विषय में किस व्यक्ति ने यह विचार किया था, आगामी पीढ़ियां शायद ही विश्वास करें कि ऐसा रक्त मांस का मानव कभी पृथ्वी पर अवतरित हुआ था। तो दोस्तों यह विचार अल्बर्ट आइंस्टीन ने महात्मा गांधी के विषय में दिया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सिपाही विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो दोस्तों सिपाही विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कब और कहाँ हुआ? तो दोस्तों अखिल भारतीय किसान सभा का गठन 11 अप्रैल 1936 को लखनऊ में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम सचिव कौन था? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम सचिव ए ओ ह्यूम थे। बम का दर्शन किस स्वतंत्रता सेनानी ने लिखा था? तो दोस्तों बम का दर्शन भगवती चरण वोहरा ने लिखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है आप लोगों के लिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन में स्वदेशी के प्रस्ताव को अपनाया था? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने बनारस अधिवेशन, जो कि दोस्तों 1905 में हुआ था, स्वदेशी प्रस्ताव को अपनाया था। बाल गंगाधर तिलक का समाचार पत्र मराठा किस भाषा में था? तो दोस्तों बाल गंगाधर तिलक का समाचार पत्र मराठा अंग्रेजी भाषा में था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, बर्लिन पहुंचने के लिए सुभाष चंद्र बोस ने काबुल में किस नाम से पासपोर्ट प्राप्त किया था? तो दोस्तों बर्लिन पहुंचने के लिए सुभाष चंद्र बोस ने काबुल में ओरलैंडो मैसोटा के नाम से पासपोर्ट को प्राप्त किया था। क्रांतिकारियों के एक गुप्त समाज अभिनव भारत का गठन किसने किया था? तो दोस्तों क्रांतिकारियों के एक गुप्त समाज या संगठन अर्थात अभिनव भारत का गठन बी डी सावरकर ने किया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हम या तो भारत को आज़ाद करेंगे अथवा इस प्रयास में अपनी जान दे देंगे, यह नारा किसने दिया था? तो दोस्तों यह नारा महात्मा गांधी ने दिया था। 1906 में बम्बई में depressed class mission society of India की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों 1906 में बम्बई में depressed class mission society of India की स्थापना वी आर शिंदे ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मित्रों। अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वाधीनता संग्राम का सरकारी इतिहासकार कौन था? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वाधीनता संग्राम का सरकारी इतिहासकार एस एन सेन थे। असहयोग आंदोलन प्रस्ताव के लेखक कौन थे? तो दोस्तों असहयोग आंदोलन प्रस्ताव के लेखक चितरंजन दास थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह एक डूबते हुए बैंक पर अग्रिम तिथि का चेक है। क्रिप्स प्रस्ताव के संदर्भ में किसने कहा था? तो दोस्तों क्रिप्स प्रस्ताव के संदर्भ में यह कथन महात्मा गांधी ने कहा था। यह एक डूबते हुए बैंक पर अग्रिम तिथि का चेक है। किस सामाजिक धार्मिक आंदोलन में भारत भारतीयों के लिए है का नारा कि, किस किसने दिया था? तो दोस्तों आर्य समाज ने धार्मिक आंदोलन में भारत भारतीयों के लिए का नारा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन शुरू करने के लिए के वक्त जनसाधारण को करो या मारो का नारा दिया था। उन्हें गिरफ्तार कर किस जेल में रखा गया था? तो दोस्तों उन्हें गिरफ्तार करके पुणे की आगा खां पैलेस में रखा गया था। विदेश में स्थापित सबसे पुरानी क्रांतिकारी संस्था इंडिया होम रूल सोसाइटी थी। इसकी स्थापना 1905 में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने कहाँ की थी? तो दोस्तों इंडिया होम रूल सोसाइटी की स्थापना 1905 में श्याम कृष्ण वर्मा ने लंदन में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बारदोली किसान आंदोलन वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में अपनी सफल परिणति तक पहुंचा। इस सत्याग्रह के समय वहां की महिलाओं की ओर से गांधी जी ने वल्लभ भाई पटेल को कौन सी उपाधि प्रदान की थी? तो दोस्तों वहां की महिलाओं की ओर से सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी। अर्थात उनको दोस्तों पहले सरदार न के सिर्फ वल्लभ भाई पटेल कहा जाता था, लेकिन उन्हें सरदार की उपाधि बारदोली किसान आंदोलन के दौरान मिला था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। असहयोग आंदोलन में विदेशी कपड़ों का बहिष्कार सर्वाधिक सफल रहा। गांधी जी ने लोगों को कौन सा कपड़ा पहनने की सलाह दी थी? तो दोस्तों असहयोग आंदोलन में विदेशी कपड़ों का बहिष्कार सर्वाधिक सफल रहा था। तो इस आंदोलन में दोस्तों गांधी जी ने लोगों को खादी वस्त्र पहनने की सलाह दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन स्वतंत्रता संग्राम का प्रथम आंदोलन था जो नेतृत्व विहीनता की स्थिति में चलता रहा। इस आंदोलन को हम और किस नाम से जानते हैं? तो दोस्तों इस आंदोलन को हम अर्थात अगस्त क्रांति के रूप में जानते हैं। ठीक है दोस्तों, भारत छोड़ो आंदोलन को ही हम अगस्त क्रांति के रूप में भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 9 अगस्त 1942 अर्थात भारत छोड़ो आंदोलन को सरकार ने सभी प्रमुख नेताओं को गिरफ्तार कर लिया। उन्होंने इस कार्य का किस ऑपरेशन की संज्ञा दिया था? तो दोस्तों उन्होंने इस कार्य को ऑपरेशन जीरो आवर की संज्ञा दिया था, अर्थात जिसमें सभी प्रमुख नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था। अट्ठारह सौ सत्तावन के राष्ट्रीय विद्रोह के समय बिहार में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो दोस्तों अट्ठारह सौ सत्तावन के राष्ट्रीय विद्रोह के समय बिहार में विद्रोह का नेतृत्व कुंवर सिंह ने किया था। उन्नीस सौ उनतीस में इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस में इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे।
झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने किसकी सहायता से ग्वालियर पर अधिकार किया था? तो दोस्तों झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने तात्या टोपे की सहायता से ग्वालियर पर अधिकार कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, सविनय अवज्ञा आंदोलन किस घटना से प्रारंभ किया गया था? तो दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन नमक कानून तोड़ने की घटना से प्रारंभ किया गया था। गांधी इरविन समझौता की आलोचना का प्रमुख कारण क्या था? तो दोस्तों देशभक्तों को फांसी से मुक्ति का अभाव के कारण ही गांधी इरविन समझौते को आलोचना का सामना करना पड़ा था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, विधवा विवाह मंडल की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों महादेव गोविंद रानाडे ने विधवा विवाह मंडल की स्थापना किया था। कोल्हापुर के महाराज छत्रपति शाहू ने बी आर अंबेडकर को किसके प्रकाशन के लिए प्रोत्साहित किया था? तो दोस्तों कोल्हापुर के महाराज छत्रपति शाहू ने बी आर अंबेडकर को बहिष्कृत भारत के प्रकाशन के लिए प्रोत्साहित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, बंगाल विभाजन दिवस अर्थात 16 अक्टूबर 1905 को किस रूप में मनाने का सुझाव रविन्द्रनाथ टैगोर ने दिया था? तो दोस्तों बंगाल विभाजन दिवस को रविन्द्रनाथ टैगोर ने रक्षाबंधन के रूप में मनाने का सुझाव दिया था। किसने कहा था मेरे बंधुओं यह मत भूलो कि निचले वर्ग के लोग गरीब, अशिक्षित, मोची, सफाई करने वाले तुम्हारे ही हाड़ मांस हैं, तुम्हारे ही बांधव हैं। तो यह कथन किसने कहा था? तो दोस्तों यह कथन स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था। स्वदेशी आंदोलन क्यों प्रारंभ किया गया था? तो दोस्तों बंगाल विभाजन के विरोध स्वरूप स्वदेशी आंदोलन को प्रारंभ किया गया था। दांडी मार्च किस स्थान से प्रारंभ किया गया था? तो दोस्तों दांडी मार्च सन 1930 में गुजरात में स्थित साबरमती आश्रम से किया गया था। भारत में पहली बार कब एवं कहां कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वतंत्रता की घोषणा की गई? तो दोस्तों भारत में पहली बार लाहौर अधिवेशन जो कि 31 दिसंबर उनतीस, उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था, उस दौरान दोस्तों कांग्रेस द्वारा पहली बार पूर्ण स्वतंत्रता की घोषणा की गई थी। पूना पैक्ट किनके मध्य और कब हुआ था? तो दोस्तों पूना पैक्ट या पूना समझौता 1932 में महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के मध्य हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कैबिनेट मिशन भारत क्यों भेजा गया था? तो दोस्तों कैबिनेट मिशन भारत की सत्ता हस्तांतरण का मार्ग खोजने के लिए भारत भेजा गया था। काकोरी कांड के प्रमुख अभियुक्त कौन थे? तो दोस्तों काकोरी कांड के प्रमुख अभियुक्त अशफाक उल्ला खां और रोशन लाल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए एक सुनियोजित संग्राम की संज्ञा किसने दिया था? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए एक सुनियोजित संग्राम की संज्ञा बी डी सावरकर ने दिया था। अठारह सौ नवासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम सॉरी दोस्तों अठारह सौ नवासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों अठारह सौ नवासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष विलियम वेडरबर्न थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, न्यू लैब फॉर ओल्ड नामक लेखों की श्रृंखला में उदारवादी राजनीति की जमकर आलोचना की गई थी। इसके लेखक कौन थे? तो दोस्तों इसके लेखक अरविंद घोष थे। कांग्रेस का सूरत विभाजन किस वर्ष हुआ? तो दोस्तों कांग्रेस का सूरत विभाजन वर्ष 1907 में हुआ। 1905 में किया गया बंगाल का विभाजन कब और किस अवसर पर समाप्त घोषित किया गया? तो दोस्तों 1905 में किया गया बंगाल विभाजन को दिल्ली दरबार के आयोजन के समय सन 1911 में समाप्त घोषित कर दिया गया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 11 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ के सिपाहियों ने दिल्ली की ओर कूच किया तथा विद्रोह का नेतृत्व करने के लिए किससे अनुरोध किया? तो दोस्तों 11 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ के सिपाहियों ने दिल्ली की ओर कूच किया था तथा विद्रोह का नेतृत्व करने के लिए उन लोगों ने बहादुर शाह द्वितीय से अनुरोध किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, वायकॉम सत्याग्रह किस राज्य में चलाया गया था? तो दोस्तों वायकॉम सत्याग्रह केरल में चलाया गया था। All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे। किस अंग्रेज ने अपना नाम बदलकर भारतीय मजदूर ट्रेड यूनियनों का साथ दिया तथा मजदूरों को संगठित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो दोस्तों जॉर्ज एलिसन ने अपना नाम बदलकर भारतीय मजदूर ट्रेड यूनियनों का साथ दिया था और मजदूरों को संगठित करने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, जो कि है कांग्रेस अधिवेशन में यह किसने कहा था कि यदि हम लॉर्ड कर्जन के शासन की उपमा इतिहास में तलाश करना चाहते हैं तो हमें देश के इतिहास में औरंगजेब के शासन की ओर जाना पड़ेगा। तो दोस्तों यह कथन गोपाल कृष्ण गोखले का था। कांग्रेस धाराशाही होने के लिए लड़खड़ा रही है। भारत में मैं जब तक हूँ तब तक मेरी एक बड़ी महत्वाकांक्षा यह है कि मैं उसके शांतिपूर्वक निधन में सहायता दूं। तो यह शब्द किसके हैं? तो दोस्तों यह शब्द या कथन लॉर्ड कर्जन के थे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कांग्रेस के किस अधिवेशन में मौलिक अधिकार और कर्तव्य प्रस्ताव पारित हुआ? तो दोस्तों कांग्रेस के 1931 में हुए कराची अधिवेशन में मौलिक अधिकार और कर्तव्य को के प्रस्ताव को पारित किया गया था। और दोस्तों कराची में हुए 1931 में कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता सरदार पटेल की अध्यक्षता में किया गया था, अर्थात वे उसमें अध्यक्ष थे। भगत जवाहरमल किस आंदोलन के सूत्रधार थे? तो दोस्तों भगत जवाहरमल कूका आंदोलन के सूत्रधार थे। नील दर्पण के लेखक कौन थे? तो दोस्तों नील दर्पण के लेखक दीनबंधु मिश्र से।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों। भारतीय स्वाधीनता संग्राम के दौरान रेड शर्ट के नाम से भी पहचाने जाने वाले खुदाई खिदमतगारों ने किन दो प्रमुख बातों का आह्वान किया था? तो दोस्तों खुदाई खिदमतगारों ने पठान क्षेत्रीय राष्ट्रवादी एकता का और उपनिवेशवाद के विरुद्ध संघर्ष का आह्वान किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। सन 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका प्रस्तुत करते हुए ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग किस संस्था ने किया था? तो दोस्तों सन 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका प्रस्तुत करते हुए ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग को द डेक्कन एसोसिएशन नामक संस्था ने किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। एनी बेसेंट द्वारा प्रारंभ किए गए होम रूल आंदोलन के अतिरिक्त किसने एक दूसरा होम रूल आंदोलन प्रारंभ किया था? तो दोस्तों एनी बेसेंट द्वारा प्रारंभ किए गए होम रूल आंदोलन के अलावा दोस्तों बाल गंगाधर तिलक ने भी दूसरे होम रूल आंदोलन को प्रारंभ किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। पाथवे टू पाकिस्तान किसकी कृति है? तो दोस्तों पाथवे टू पाकिस्तान यह कृति चौधरी खलीकुज्जमा की है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के दौरान भूख हड़ताल को सर्वप्रथम सत्याग्रह के रूप में प्रयोग किया था? तो दोस्तों महात्मा गांधी ने अहमदाबाद आंदोलन के दौरान भूख हड़ताल को सर्वप्रथम सत्याग्रह के रूप में प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मित्रों। ब्रिटिश सरकार ने भारत विभाजन की योजना की घोषणा कब की थी? तो दोस्तों ब्रिटिश सरकार ने भारत विभाजन की घोषणा तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को किया था। थियोसॉफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय अठारह सौ बयासी में कहाँ बनाया गया था? तो दोस्तों थियोसॉफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय अठारह सौ बयासी में अड़ियार में बनाया गया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। मद्य निषेध अर्थात प्रोहिबिशन ऑफ लिकर किस आंदोलन का प्रमुख मुद्दा था? तो दोस्तों मद्य निषेध सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रमुख मुद्दा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेहरू रिपोर्ट किससे संबंधित है? तो दोस्तों नेहरू रिपोर्ट का संबंध पंडित मोतीलाल नेहरू से है, जो दोस्तों जवाहरलाल नेहरू के पिताजी थे। दक्षिण भारतीय उदारवादी संघ की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों दक्षिण भारतीय उदारवादी संघ की स्थापना पी त्यागराय तथा टी एम नैयर ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, अंग्रेजों ने पेशवा नाना साहेब की पेंशन क्या कहकर बंद कर दी थी? तो दोस्तों वह बाजीराव के पुत्र न होने से पेंशन पद के हकदार नहीं है, यह कहकर अंग्रेजों ने पेशवा नाना साहब की पेंशन को बंद कर दिया था।
अगला प्रश्न है मित्रों, कांग्रेस के जिस अधिवेशन में पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की गई थी उसके अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों कांग्रेस के जिस अधिवेशन में पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की गई थी उसके अध्यक्ष दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। हंटर आयोग की नियुक्ति किस घटना से संबंधित है? तो दोस्तों हंटर आयोग की नियुक्ति जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित है और दोस्तों यह घटना 13 अप्रैल 1919 को हुई थी। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस किस दिन प्रभावी हुआ? तो दोस्तों भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस 15 अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रभावी हुआ था। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन किसने किया था? तो दोस्तों हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन चंद्रशेखर आज़ाद ने किया था। जयप्रकाश नारायण किस राजनीतिक दल से संबंधित थे? तो दोस्तों जयप्रकाश नारायण कांग्रेस समाजवादी दल अर्थात कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित थे। बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य की उपाधि कब दी गई थी? तो दोस्तों बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य की उपाधि होम रूल आंदोलन के दौरान दी गई थी। अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक सर सैयद अहमद खां थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, होम रूल आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो दोस्तों भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के अंदर स्वशासन प्राप्त करना ही होम रूल आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था। महात्मा गांधी के साथ चंपारण सत्याग्रह में भाग लेने वाले दो प्रमुख नेता कौन थे? तो दोस्तों महात्मा गांधी के साथ चंपारण सत्याग्रह में भाग लेने वाले दो प्रमुख नेता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तथा अनुग्रह नारायण सिन्हा जी थे। नेशनल लिबरेशन ऑफ इंडिया किस कारण अस्तित्व में आया? तो दोस्तों कांग्रेस में नरमपंथी तथा उग्रपंथियों में मतभेद के कारण नेशनल लिबरेशन ऑफ इंडिया अस्तित्व में आया था। किन दो कांग्रेस अध्यक्षों को गांधी जी के अनुयायियों के विरोध और असहयोग के कारण पद त्याग करना पड़ा था? तो दोस्तों चितरंजन दास और सुभाष चंद्र बोस को गांधी जी के अनुयायियों के विरोध और असहयोग के कारण अपने पद से त्याग देना पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 1946 में कौन सा मिशन भारत आया था? तो दोस्तों द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 1946 में कैबिनेट मिशन भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस के शासनकाल में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर प्रतिबंध लगाया गया तथा उसके एक लाख बीस हजार से अधिक सदस्यों को गिरफ्तार किया गया था? तो दोस्तों लॉर्ड विलिंगडन के शासनकाल में कांग्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया गया था और उसके एक लाख बीस हजार से अधिक सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया गया था। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अप्रैल 1906 में युगांतर नामक साप्ताहिक समाचार पत्र का प्रारंभ किसने किया था? तो दोस्तों युगांतर नामक साप्ताहिक समाचार पत्र का संपादन बारिंद्र कुमार घोष तथा भूपेंद्र नाथ दत्त ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों आप लोगों के लिए, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान ज्यूरिख स्थित इंटरनेशनल प्री इंडिया कमेटी का अध्यक्ष कौन था, जिसने बाद में इंडियन नेशनल पार्टी का प्रारंभ किया था? तो दोस्तों चंपक रमन पिल्लै वह कह सकते हैं कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के ज्यूरिख स्थित इंटरनेशनल प्री इंडिया कमेटी के अध्यक्ष थे और दोस्तों जिन्होंने बाद में इंडियन नेशनल पार्टी का प्रारंभ किया था, अर्थात उसकी शुरुआत किया था। नेक्स्ट है, किस आंदोलन से अरविंद घोष द्वारा लिखित डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेजिस्टेंस नामक लेख श्रृंखला संबंधित है? तो दोस्तों स्वदेशी तथा बहिष्कार आंदोलन से संबंधित अरविंद घोष द्वारा लिखित डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेजिस्टेंस नामक लेख श्रृंखला संबंधित है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। द्वितीय गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में किसने भागीदारी लिया था या भाग लिया था? तो दोस्तों द्वितीय गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में महात्मा गांधी ने भाग लिया था, अर्थात हिस्सा लिया था। आम जनता के लिए जीवन यापन तथा कार्य की बेहतर स्थितियां उपलब्ध कराने के लिए सन 1911 में सोशल सर्विस लीग की स्थापना किसने किया था? तो दोस्तों सन 1911 में सोशल सर्विस लीग की स्थापना नारायण मल्हार जोशी ने किया था। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान किसने दी इंडियन सोशियोलॉजिस्ट नामक पत्रिका को प्रारंभ किया था? तो दोस्तों श्यामजी कृष्ण वर्मा ने दी इंडियन सोशलिस्ट नामक पत्रिका को भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के समय शुरू किया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत विभाजन के संदर्भ में उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत के राजनीतिक स्वरूप के विषय में खान अब्दुल गफ्फार खान ने क्या घोषणा किया था? तो दोस्तों उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत में न तो भारत के साथ सम्मिलित होगा और न पाकिस्तान के, वरन एक स्वतंत्र प्रभुत्व संपन्न पख्तूनिस्तान राज्य बनेगा। यह विचार दोस्तों खान अब्दुल गफ्फार खां का था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अक्टूबर उन्नीस में सुभाष चंद्र बोस ने आरजी हुकूमत हिंद की स्थापना की थी। तो दोस्तों कहाँ किया था? तो दोस्तों अक्टूबर उन्नीस में सुभाष चंद्र बोस ने आरजी हुकूमत हिंद की स्थापना सिंगापुर में किया था। किस एक कांग्रेस अधिवेशन में मूलभूत अधिकारों तथा आर्थिक नीति पर प्रस्ताव पारित किया गया था? तो दोस्तों कांग्रेस के 1930 में हुए कराची अधिवेशन में मूलभूत अधिकारों तथा आर्थिक नीति पर प्रस्ताव को पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, अठारह सौ छिहत्तर में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किससे संबंधित है? तो दोस्तों अठारह सौ छिहत्तर में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना आनंद मोहन बोस तथा सुरेंद्र नाथ बैनर्जी से संबंधित है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को हुई थी। थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना 1875 में किसने किया था? तो दोस्तों थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना 1875 में मैडम ब्लेवेट्स्की एवं कर्नल ऑलकॉट ने किया था। Arctic home in the Vedas नामक पुस्तक की रचना किसने किया है? तो दोस्तों Arctic home in the Vedas नामक ग्रंथ या पुस्तक को लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने लिखा है या फिर उसकी रचना किया है। सविनय अवज्ञा आंदोलन किसके नेतृत्व में चलाया गया था? तो दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन महात्मा गांधी के नेतृत्व में चलाया गया था। कांग्रेस के किस अधिवेशन में भूमि संबंधी तेरह बिंदु का कार्यक्रम बनाया गया था? तो दोस्तों कांग्रेस के फैजपुर अधिवेशन में जो कि 1936 में हुआ था, उसी में दोस्तों भूमि संधि तेरह बिंदु का कार्यक्रम बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने किसकी मृत्यु पर कहा था भारतीय सौर मंडल से एक सितारा डूब गया? तो दोस्तों महात्मा गांधी ने लाला लाजपत राय की मृत्यु पर कहा था कि भारतीय सौर मंडल से एक सितारा डूब गया है। स्वाधीनता हमारा लक्ष्य है और हिंदुत्व ही हमारी आकांक्षा पूरी कर सकता है, यह कथन किसका है? तो दोस्तों यह कथन अरविंद घोष का है। कांग्रेस सम्मेलनों को शिक्षित भारतीयों का वार्षिक राष्ट्रीय मेला कहकर किसने कांग्रेस की आलोचना किया था? तो दोस्तों कांग्रेस सम्मेलनों को शिक्षित भारतीयों का वार्षिक राष्ट्रीय मेला कहकर आलोचना करने वाले दोस्तों लाला लाजपत राय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन में वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। यह त्रिपुरी कहाँ है? तो दोस्तों यह त्रिपुरी जबलपुर में पड़ता है और दोस्तों जबलपुर आपका वर्तमान महाराष्ट्र में है। लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना श्यामजी कृष्ण वर्मा ने 1905 में किया था। भारत विभाजन के समय ब्रिटिश भारत के किस एक प्रांत ने एक संयुक्त एवं स्वतंत्र अस्तित्व के लिए योजना सामने रखी थी? तो दोस्तों भारत विभाजन के समय ब्रिटिश भारत के कह सकते हैं पंजाब ने एक संयुक्त एवं स्वतंत्र अस्तित्व की योजना सामने रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, भारत विभाजन के समय ब्रिटिश भारत के किस एक प्रांत ने एक संयुक्त अस्तित्व के लिए योजना सामने रखी थी? दोस्तों पंजाब ने रखी थी, जो कि हम इसको क्लियर कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं। किसका एक कथन है, एक देश के लिए एक स्वराज परम आवश्यक है और सुधार अथवा उत्तम राज्य इसके विकल्प नहीं हो सकते हैं? तो दोस्तों यह कथन लाला लाजपत राय का है। चंद्रशेखर आजाद का जन्म कहाँ हुआ था और दोस्तों उन्होंने प्रारंभिक शिक्षा कहाँ ग्रहण की थी? तो दोस्तों चंद्रशेखर आजाद का जन्म उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले के बादरका नामक स्थान पर हुआ था और दोस्तों उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा मध्य प्रदेश के झाबुआ नामक स्थान पे प्राप्त किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, किस समाज सुधारक के प्रयत्नों के फलस्वरूप अठारह सौ इक्यानवे में सम्मति आयु अधिनियम अर्थात age of consent act pass हुआ, जिसमें बारह वर्ष से कम आयु की कन्याओं के विवाह पर रोक लगा दी गई? तो दोस्तों पारसी सुधारक वी एम मालाबारी के प्रयत्नों के या फिर कह सकते हैं प्रयासों के फलस्वरूप अठारह सौ इक्यानवे में संपत्ति आयु अधिनियम को पास किया गया था, जिसमें दोस्तों बारह वर्ष से कम आयु की कन्याओं अर्थात लड़कियों के विवाह पर रोक लगा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात गांधी जी ने प्रथम सफल सत्याग्रह कहाँ किया था? तो दोस्तों गांधी जी जब अफ्रीका से लौटे थे तो उस समय दोस्तों उन्होंने बिहार के चंपारण में आंदोलन करके एक सफल सत्याग्रह का प्रारंभ किया था। आगे बढ़ते हैं मित्रों, भारत विभाजन के सिद्धांत को सर्वप्रथम किसने, किस नेता ने स्वीकार किया था? तो दोस्तों भारत विभाजन के सिद्धांत को सर्वप्रथम चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने स्वीकार किया था। प्रेस पर सभी प्रतिबंध किसके समय में समाप्त किए गए थे? तो दोस्तों चार्ल्स मेटकाफ के समय में प्रेस पर सभी प्रकार के प्रतिबंधों को समाप्त कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, स्वर्ण हिंदुओं की फीसीवादी कांग्रेस कहकर कांग्रेस का चरित्र निरूपण किसने किया था? तो दोस्तों स्वर्ण हिंदुओं की फीसीवादी कांग्रेस कहकर कांग्रेस का चरित्र निरूपण मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था, अर्थात उसकी विशेषता को बताया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, गांधी जी ने भारत में प्रथम उपवास किस घटना के संबंध में रखा था? तो दोस्तों अहमदाबाद की मिल मजदूरों के समर्थन में गांधी जी ने पहली बार उपवास अर्थात कह सकते हैं कि भूख रखकर इसकी हड़ताल का विरोध किया था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। असहयोग आंदोलन के दौर में अलीगढ़ में किस राष्ट्रीय शिक्षा संस्था को स्थापित किया गया था? तो दोस्तों असहयोग आंदोलन के दौर में अलीगढ़ में जामिया मिलिया इस्लामिया नामक राष्ट्रीय शिक्षा संस्था को स्थापित किया गया था। पूर्ण स्वराज अर्थात कंप्लीट इंडिपेंडेंस दिवस सर्वप्रथम कब मनाया गया? तो दोस्तों 26 जनवरी 1930 को पहली बार पूर्ण स्वराज दिवस को मनाया गया था।
किस स्वतंत्रता सेनानी को 1908 में अलीपुर सेंट्रल जेल में फांसी की सजा दे दी गई थी? तो दोस्तों खुदीराम बोस को 1908 ईस्वी में अलीपुर सेंट्रल जेल में फांसी की सजा दे दी गई थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किस भारतीय ने वायसराय की कार्य परिषद से त्यागपत्र दे दिया था? तो दोस्तों जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में सर शंकरन नायर ने वायसराय की कार्य परिषद से त्यागपत्र दे दिया था। बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक किसने कहा था? तो दोस्तों बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक वैलेंटाइन शिरोल ने कहा था। स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ हुआ? तो दोस्तों बंगाल विभाजन के विरुद्ध प्रारंभ हुए आंदोलन के समय से ही स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था। रोलट एक्ट का क्या उद्देश्य था? तो दोस्तों मुकदमा चलाए बिना किसी भी व्यक्ति को नज़रबंद करना ही रोलट एक्ट का उद्देश्य था। किस योजना के अंतर्गत ब्रिटिश सरकार ने भारत छोड़ने तथा भारत के विभाजन की घोषणा की थी? तो दोस्तों लॉर्ड माउंट बेटन योजना के अंतर्गत ब्रिटिश सरकार भारत छोड़ने तथा भारत के विभाजन की घोषणा की थी। सन 1905 में बंगाल विभाजन की घोषणा का वास्तविक कारण क्या था? तो दोस्तों सन 1905 में बंगाल विभाजन की घोषणा का वास्तविक कारण बंगाल के राष्ट्रीय आंदोलन को विघटित करना था। अहमदिया आंदोलन का प्रारंभ कहाँ से हुआ था? तो दोस्तों अहमदिया आंदोलन का प्रारंभ पंजाब से हुआ था। चौरी चौरा कांड कौन सा आंदोलन समाप्त हो गया था? तो दोस्तों चौरी चौरा कांड या घटना के कारण असहयोग आंदोलन समाप्त कर दिया गया था। कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन के किस एकमात्र बैठक में भाग लिया था? दोस्तों कांग्रेस ने गोलमेज के दूसरे सम्मेलन में भाग लिया था। अट्ठारह सौ सत्तावन के राष्ट्रीय विप्लव को कुचलने में किस बाहरी ताकत ने अंग्रेजों की मदद की थी? तो दोस्तों अट्ठारह सौ सत्तावन के राष्ट्रीय विप्लव को कुचलने में बाहरी ताकतों में अर्थात नेपाल ने अंग्रेजों की मदद किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अलीपुर केस में सरकारी गवाह कौन बन गया था? तो दोस्तों अलीपुर केस में सरकारी गवाह नरेंद्र घोष बन गया था। किस आंदोलन में कृषक एवं छात्रों ने एक साथ भाग लिया था? तो दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन में कृषक एवं छात्रों ने एक साथ भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेजिस्टेंस की रचना किसने किया था? तो दोस्तों डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेजिस्टेंस की रचना अरविंद घोष ने किया था। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान भारतीय राजनीति का शांतिकाल किस अवधि को कहा जाता है? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान भारतीय राजनीति का शांतिकाल प्रथम विश्व युद्ध के काल अर्थात समय को कहा जाता है। All India depressed classes association नामक संस्था की प्रतिष्ठापना किसने की थी? तो दोस्तों all India depressed classes association नामक संस्था की स्थापना डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जवाहरलाल नेहरू के विरुद्ध बॉम्बे घोषणा पत्र पर किस प्रमुख पूंजीपति के हस्ताक्षर नहीं थे? तो दोस्तों जवाहरलाल नेहरू के विरुद्ध बॉम्बे घोषणा पत्र पर घनश्याम दास बिरला के हस्ताक्षर नहीं थे। नील दर्पण ने नील उत्पादक किसानों के उत्पीड़न का चित्रण किया है, तो यह क्या है? तो दोस्तों नील दर्पण एक नाटक है। आनंद मठ उपन्यास जिसमें प्रसिद्ध वंदे मातरम गीत है की रचना किसने की है? तो दोस्तों आनंद मठ जो कि एक उपन्यास है, इसकी रचना दोस्तों बंकिम चंद्र चटर्जी जी ने किया है और इसी में दोस्तों वंदे मातरम गीत भी वर्णित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों आप लोगों के लिए, भारत सेवक समाज की स्थापना कब तथा किसने किया था? तो दोस्तों भारत सेवक भारत सेवक समाज की स्थापना 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। राजा राम मोहन राय ने किस प्रथा के विरोध में कानून बनाया बनवाया था? तो दोस्तों राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा के विरोध में कानून बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मित्रों। भारत में उग्र राष्ट्रीयता के जन्मदाता तथा निर्भयता से राष्ट्र की वेदना को प्रकट करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो दोस्तों भारत में उग्र राष्ट्रीयता के जन्मदाता तथा निर्भयता से राष्ट्र की वेदना को प्रकट करने वाले पहले भारतीय बाल गंगाधर तिलक थे। किस अधिनियम द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचनों निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई थी? तो दोस्तों 1909 के अधिनियम के द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मित्रों। किसने कांग्रेस को जनता के अत्यंत अल्पमत का प्रतिनिधि कहा था? तो दोस्तों लॉर्ड डफरिन ने कांग्रेस को जनता के अत्यंत अल्पमत अर्थात माइक्रोस्कोपी माइनॉरिटी भी कहा था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। बाल गंगाधर तिलक पर अठारह सौ सत्तानवे में किस आधार पर मुकदमा चलाया गया था? तो दोस्तों बाल गंगाधर तिलक पर अठारह सौ सत्तानवे में राजद्रोह के आरोप के आधार पर मुकदमा चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मित्रों। कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन कब किया था? तो दोस्तों कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन उन्नीस सौ उनतालीस में किया था। नमक सत्याग्रह एवं दांडी यात्रा पर सरकार की तात्कालिक प्रतिक्रिया क्या थी? तो दोस्तों कांग्रेस पर प्रतिबंध लगाना ही सरकार की क्या थी? तात्कालिक प्रतिक्रिया थी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। किस आंदोलन से अरविंद घोष द्वारा लिखित डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेजिस्टेंस नामक लेख श्रृंखला संबंधित है? तो दोस्तों स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन से संबंधित है, जिसको अरविंद घोष ने डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेजिस्टेंस नामक लेख में लिखा है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इंडियन ट्रेड यूनियन कांग्रेस के 1920 में प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों इंडियन ट्रेड यूनियन कांग्रेस के 1920 में इसके प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे।
किस अंग्रेजी शासक विरोधी नेता को जनता में भय फैलाने हेतु उसकी मृत्यु हो जाने के बाद भी सार्वजनिक रूप से फांसी की सजा दी गई थी? तो दोस्तों दीवान बेलू धम्पी को शासन विरोधी नेता को जनता में भय फैलाने हेतु उसकी मृत्यु हो जाने के बाद भी उसे सार्वजनिक रूप से फांसी की सजा दी गई थी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं मित्रों। 1919 के इंडियन काउंसिल एक्ट का अन्य नाम क्या था? तो दोस्तों 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट का दूसरा नाम मार्लोमेंटो सुधार था। तो दोस्तों यहाँ 1909 है, जो कि मैंने 1919 कह दिया है, इसको आप सुधार लीजिए। महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था? तो दोस्तों महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन सन 1932 में शुरू किया गया था। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात है कि जो सविनय अवज्ञा आंदोलन है वह दूसरा सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात हो रहा है, जो कि 1932 में हुआ। पहला दोस्तों 1930 में हुआ था। इस चीज़ को आप ध्यान दीजिए। 1912 में समाचार पत्र अल हिलाल किसने प्रारंभ किया था? तो दोस्तों 1912 में समाचार पत्र अल हिलाल को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने प्रारंभ किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय लॉर्ड डफरिन था। भारत सरकार के किस अधिनियम के अंतर्गत मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल प्रारंभ किए गए? तो दोस्तों भारत सरकार के भारत सरकार अधिनियम 1909 के अंतर्गत अर्थात गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट 1909 के अंतर्गत मुसलमानों के लिए पृथक अर्थात अलग निर्वाचन मंडल को प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, अठारह सौ सत्तावन के गदर के पश्चात इलाहाबाद दरबार में यह घोषणा किसने की थी कि भारत सरकार अब ग्रेट ब्रिटेन के सम्राट ने अधिग्रहित कर ली है? तो दोस्तों यह घोषणा लॉर्ड कैनिंग ने किया था। दांडी मार्च किस आंदोलन के अंतर्गत आयोजित किया गया था? तो दोस्तों दांडी मार्च सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंतर्गत आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के ठीक पहले भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो दोस्तों चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के ठीक पहले भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन था। भारत के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना बाल गंगाधर तिलक ने किया था। बंगाल विभाजन को किसने निरस्त किया था? तो दोस्तों बंगाल विभाजन को लॉर्ड हार्डिंग ने निरस्त कर दिया था। आधुनिक इतिहासकारों में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता का प्रथम युद्ध कहा था? तो दोस्तों आधुनिक इतिहासकारों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता का प्रथम युद्ध की संज्ञा बी डी सावरकर ने दिया था। स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित कॉमरेड समाचार पत्र किसने निकाला था? तो दोस्तों स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित कॉमरेड नामक समाचार पत्र को मोहम्मद अली जिन्ना ने निकाला था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, दलित वर्ग का सामाजिक न्याय दिलाने के उद्देश्य से जस्टिस आंदोलन 1915-16 ईस्वी में कहाँ से प्रारंभ किया गया था? तो दोस्तों दलित वर्ग को सामाजिक न्याय दिलाने के उद्देश्य से जस्टिस आंदोलन को मद्रास अर्थात जो दोस्तों वो अब चेन्नई हो गया है वहीं से प्रारंभ किया गया था। द ग्रेट रिवॉल्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो दोस्तों द ग्रेट रिवॉल्ट नामक पुस्तक के लेखक अशोक मेहता थे। अठारह सौ सत्तावन में इलाहाबाद में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? दोस्तों अठारह सौ सत्तावन में इलाहाबाद में विद्रोह का नेतृत्व लियाकत अली ने किया था। नेक्स्ट है आप लोगों के लिए, महारानी विक्टोरिया की घोषणा को इलाहाबाद दरबार में किसने पढ़ा था? तो दोस्तों महारानी विक्टोरिया की घोषणा पत्र को इलाहाबाद में लॉर्ड कैनिंग ने पढ़ा था। संविधान सभा के विचार विमर्श में भाग किसने नहीं लिया था? तो दोस्तों संविधान सभा के विचार विमर्श में मुस्लिम लीग तथा देसी राज्यों ने भाग नहीं लिया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत विभाजन के लिए तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सी योजना बनाई गई थी? तो दोस्तों भारत विभाजन के लिए तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन योजना बनाई गई थी। सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में अध्यक्ष चुन जाने के बाद इस्तीफा दिया था, जिसके परिणाम स्वरूप डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? तो दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी अधिवेशन के दौरान सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा दिया, जिसके बाद दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, महात्मा गांधी ने प्रथम नागरिक अवज्ञा आंदोलन किस घटना के पश्चात प्रारंभ किया था? तो दोस्तों महात्मा गांधी ने प्रथम नागरिक अवज्ञा आंदोलन अर्थात सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट को साइमन कमीशन के कारण शुरू किया था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। रुहेलखंड में रोहिला नेता कौन था जिसने ब्रिटिश शासन को चुनौती दी थी? तो दोस्तों रुहेलखंड में <clears throat> सॉरी दोस्तों रुहेलखंड में रोहिला नेता अजीमुल्ला था जिसने ब्रिटिश शासन को चुनौती दिया था। लॉर्ड कैनिंग ने नवंबर अठारह सौ अट्ठावन में कहाँ आयोजित आयोजित दरबार में भारत में क्राउन के शासन की घोषणा की थी? तो दोस्तों लॉर्ड कैनिंग ने नवंबर अठारह सौ अट्ठावन में इलाहाबाद में आयोजित आयोजित दरबार में भारत में क्राउन के शासन की घोषणा किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वायसराय के शासनकाल में हुई थी? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना लॉर्ड डफरिन के शासनकाल में हुआ था। भारतीय असंतोष का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों भारतीय असंतोष का जनक बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है। चटगांव आर्म्स डकैती किसके नेतृत्व में हुई थी? तो दोस्तों चटगांव आर्म्स डकैती सूर्यसेन के नेतृत्व में हुई थी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रथम आभास कहाँ हुआ? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रथम आभास बैरकपुर में हुआ था। धोंधू पंत को किस लोकप्रिय नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों धोंधू पंत को नाना साहब के नाम से भी जाना जाता है। चौरी चौरा कांड के कारण गांधी जी ने किस आंदोलन को समाप्त कर दिया था? तो दोस्तों चौरी चौरा कांड के कारण महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को समाप्त कर दिया था। काकोरी रेल कांड कब हुआ था? तो दोस्तों काकोरी रेल कांड की घटना सन उन्नीस सौ में हुआ था। विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता किसने कहा था? तो दोस्तों विवेकानंद जी को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। गदर पार्टी का गठन कहाँ किया गया था? तो दोस्तों गदर पार्टी का गठन अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में किया गया था। ठीक है दोस्तों, अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में 1913 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन मित्रों आप लोगों के लिए, किस भारतीय राजनेता ने कांग्रेस अधिवेशन में स्वशासन पर जोर डालने के लिए सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया था? तो दोस्तों दादा भाई नौरोजी ने कांग्रेस अधिवेशन में स्वशासन पर जोर डालने के लिए सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया था। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। पंडित मदन मोहन मालवीय ने 1909 में कौन सा समाचार पत्र प्रारंभ किया था? तो दोस्तों पंडित मदन मोहन मालवीय ने 1909 में लीडर नामक समाचार पत्र को प्रारंभ किया था। किस क्रांतिकारी किस क्रांतिकारी ने इंग्लैंड में क्रांतिकारी गतिविधियों के आरंभिक केंद्र के रूप में इंडियन होम रूल की स्थापना की थी? तो दोस्तों श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंग्लैंड में क्रांतिकारी गतिविधियों के आरंभिक केंद्र के रूप में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अवाड़ी अधिवेशन जो कि 1955 में समाज के सामाजिक ढांचे को औपचारिक रूप में स्वीकार किया गया था, इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो दोस्तों इस अधिवेशन की अध्यक्षता यू एन ढेबर ने किया था। किसके विरुद्ध महात्मा गांधी का सत्याग्रह के लिए आह्वान उनका अखिल भारतीय संघर्ष नेतृत्व का सर्वप्रथम प्रयास था? तो दोस्तों रोलट एक्ट के विरुद्ध महात्मा गांधी का सत्याग्रह के लिए आह्वान उनका अखिल भारतीय संघर्ष के नेतृत्व का सर्वप्रथम प्रयास था। मार्च 1925 में किसे केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष चुना गया था? तो दोस्तों मार्च 1925 में विट्ठल भाई पटेल को लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष चुना गया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। वाई सोशलिज्म नामक पुस्तक किस स्वतंत्रता सेनानी की है? तो दोस्तों वाई सोशलिज्म नामक पुस्तक की रचना दोस्तों जयप्रकाश नारायण ने की है। आगे बढ़ते हैं मित्रों। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भारत की महिला प्रतिनिधि के रूप में किसने भाग लिया था? तो दोस्तों भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भारत की महिला प्रतिनिधि के रूप में सरोजिनी नायडू ने भाग लिया था। 1936 में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना किसने किया था? तो दोस्तों 1936 में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किया था। अगला प्रश्न है, कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन जो कि 1936 में हुआ था, तो भारत अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना की गई थी। इसका प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो दोस्तों इसका प्रथम अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कांग्रेस ने अपनी एक अलग समिति बनाई थी, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कांग्रेस ने एक अलग समिति बनाई थी और दोस्तों इसके अध्यक्ष पंडित मदन मोहन मालवीय थे। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन 17 अक्टूबर 1940 से प्रारंभ हुआ। सर्वप्रथम किस स्थान से इसे प्रारंभ किया गया था? तो दोस्तों व्यक्तिगत सत्याग्रह को सर्वप्रथम पवनार नामक स्थान से प्रारंभ किया गया था। बम्बई नौसेना विद्रोहियों ने किसकी अपील पर समर्पण किया? तो दोस्तों वल्लभ भाई पटेल की अपील पर बम्बई नौसेना विद्रोहियों ने समर्पण किया था। भारत छोड़ो प्रस्ताव कब वापस ले लिया गया? तो दोस्तों भारत छोड़ो प्रस्ताव को वर्ष 1944 में वापस ले लिया गया था। किस कांग्रेस अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम का गान बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा प्रस्तुत किया गया और उसकी अध्यक्षता किसने किया था? तो दोस्तों अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम का गान बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा प्रस्तुत किया गया था और दोस्तों इस अधिवेशन की अध्यक्षता मोहम्मद रहीमतुल्ला सयानी ने किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ हुआ? तो दोस्तों स्वदेशी आंदोलन बंगाल विभाजन के विरुद्ध प्रारंभ हुआ था। अर्थात दोस्तों जब बंगाल विभाजन हुआ था उसी समय स्वदेशी आंदोलन को भी शुरू किया गया था उसी के विरोध में। मालाबार क्षेत्र में किसानों ने 1921 में कौन सा विद्रोह किया था? तो दोस्तों मालाबार क्षेत्र में किसानों ने 1921 में मोपला विद्रोह किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, राष्ट्रवाद की शिक्षा को अंग्रेजों ने कब अपराध घोषित किया? तो दोस्तों राष्ट्रवाद की शिक्षा को अंग्रेजों ने अठारह सौ अट्ठानवे में अपराध घोषित किया था। तिलक ने यह घोषणा की कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, कब किया था? तो दोस्तों उन्होंने यह घोषणा वर्ष 1916 में किया था। निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत के जनक कौन थे? तो दोस्तों निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत के जनक अरविंद घोष जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा था मुस्लिम सुरक्षा मांग कर मूर्खता कर रहे हैं तथा हिंदू उसे अस्वीकार कर उससे बड़ी मूर्खता कर रहे हैं? तो दोस्तों यह कथन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, स्टार ऑफ इंडिया समाचार पत्र किस राजनीतिक पार्टी ने प्रकाशित किया था? तो दोस्तों स्टार ऑफ इंडिया समाचार पत्र को इंडियन मुस्लिम लीग ने प्रकाशित किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। गांधी जी के आंदोलनों को राजनीतिक फिरौती किस वायसराय ने कहा था? तो दोस्तों गांधी जी के आंदोलनों को राजनीतिक फिरौती लॉर्ड लिनलिथगो ने कहा था। अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? तो दोस्तों अट्ठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता खान बहादुर खान था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन था? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष जॉर्ज यूले था। दिल्ली में मुगल सम्राट की पत्नी ने अंग्रेजों को सूचना देकर विद्रोहियों की योजना असफल कर दी, तो उसका क्या नाम था? तो दोस्तों उसका नाम जीनत महल था। आगे बढ़ते हैं मित्रों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का राज्य सचिव अर्थात secretary of state for India कौन था? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का राज्य सचिव लॉर्ड क्रॉस था। कौन सा वायसराय अपनी अंडमान यात्रा के दौरान एक कैदी का शिकार हो गया था? तो दोस्तों लॉर्ड मेयो अपनी अंडमान यात्रा के दौरान एक कैदी का शिकार हो गया था। भारतीय प्रेस के मुक्तिदाता किनको कहा जाता है? तो दोस्तों सर चार्ल्स मेटकाफ तथा लॉर्ड मैकाले को भारतीय प्रेस के मुक्तिदाता के रूप में जाना जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, बाल गंगाधर तिलक को फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट किसने कहा था? तो दोस्तों वैलेंटाइन चिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट कहकर संबोधित किया था। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, जिस कांग्रेस अधिवेशन में वंदे मातरम गान प्रथम बार बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा प्रस्तुत किया गया था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो दोस्तों उसकी अध्यक्षता रहीमतुल्ला सयानी ने किया था। कोलोनाइजेशन बिल के विरुद्ध सशक्त आंदोलन चलाने वाले किस भारतीय राजनेता को मांडले जेल में बंद किया गया था? दोस्तों कोलोनाइजेशन बिल के विरुद्ध सशक्त आंदोलन चलाने के लिए लाला लाजपत राय को मांडले जेल में बंद कर दिया गया था। क्रांतिकारी आंदोलन की पुस्तक बंदी जीवन के लेखक कौन थे? तो दोस्तों क्रांतिकारी आंदोलन की पुस्तक बंदी जीवन के लेखक दोस्तों सचिंद्र नाथ सान्याल जी थे। विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता किसने कहा था? तो दोस्तों सुभाष चंद्र बोस जी ने विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता के नाम से संबोधित किया था। प्रेस पर से भी सभी प्रतिबंध किसके समय में समाप्त किए गए थे? तो दोस्तों चार्ल्स मेटकाफ के समय में प्रेस पर से सभी प्रकार के प्रतिबंध को समाप्त कर दिया गया था। 1908 में किस नेता को छह वर्ष के कारावास की सजा हुई थी? तो दोस्तों 1908 में बाल गंगाधर तिलक को छह वर्ष का कारावास अर्थात जेल की सजा हुई थी। एनी बेसेंट ने किस पत्र का प्रकाशन किया था? तो दोस्तों एनी बेसेंट ने कॉमनवील नामक पत्र का प्रकाशन किया था। हिंदू मुस्लिम एकता के राजदूत कहकर किसे संबोधित किया गया? तो दोस्तों हिंदी मुस्लिम एकता के राजदूत कहकर मोहम्मद अली जिन्ना को संबोधित किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन मद्रास में आयोजित किया गया था। गदर पार्टी की स्थापना कहाँ की गई थी? तो दोस्तों गदर पार्टी की स्थापना अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को नामक नगर में किया गया था।
कथन Mahatma Gandhi like the fleeting phantom raises dust not level किसका है? तो दोस्तों यह कथन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का है। किस मुस्लिम नेता ने भारत विभाजन को ट्रेचरस एक्ट अर्थात विश्वासघात का कार्य कहा था? तो दोस्तों खान अब्दुल गफ्फार खान ने भारत विभाजन को विश्वासघात का कार्य कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मित्रों। Out of sands of India I shall create a movement which would be larger than that of the Congress. यह कथन किसका है? तो दोस्तों यह कथन महात्मा गांधी जी का है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह और भारतीय स्वतंत्रता युद्ध के लेखक क्रमशः कौन है? तो दोस्तों अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह के लेखक अशोक मेहता, जबकि दोस्तों भारतीय स्वतंत्रता युद्ध नामक रचना के लेखक सावरकर जी हैं। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अवध में अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो दोस्तों अवध में अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया था। All India depressed classes federation की स्थापना किसने और कब किया था? तो दोस्तों all India federation classes sorry दोस्तों all India depressed classes federation की स्थापना बी आर अंबेडकर ने और दोस्तों इन्होंने इसकी स्थापना उन्नीस सौ बीस में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मित्रों। लॉर्ड कर्जन का विवेकहीन कार्य क्या था जिसे उग्र राष्ट्रीयता को जन्म दिया? तो दोस्तों उन्नीस सौ पाँच का बंगाल विभाजन करने के कारण ही उग्र राष्ट्रीयता को जन्म दिया गया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। उन्नीस सौ सात के किस अधिवेशन में कांग्रेस के अंदर फूट पड़ गई और उग्रवादी तथा उदारवादी दल पृथक हो गए थे? तो दोस्तों उन्नीस सौ सात के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस के अंदर फूट पड़ गई और उग्रवादी तथा उदारवादी दल अलग हो गए थे। अगला प्रश्न है, किस अधिवेशन द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई थी? तो दोस्तों उन्नीस सौ नौ के अधिनियम द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक अर्थात अलग निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था किया गया था। खिलाफत आंदोलन में गांधी जी को सहयोग देने वाले अली बंधु कौन थे? तो दोस्तों खिलाफत आंदोलन में गांधी जी को सहयोग देने वाले अलूबंदी अलूबंद <clears throat> अली बंधु शौकत अली और मोहम्मद अली थे। ठीक है दोस्तों, शौकत अली और मोहम्मद अली को ही अली बंधु के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मित्रों। मोहम्मद त्रिक बॉम्बे त्रिमूर्ति में कौन कौन शामिल थे? तो दोस्तों मोहम्मद त्रिक, जिनमें दोस्तों के टी तैलंग, फिरोज शाह मेहता और बदरुद्दीन तैयब जी शामिल थे। कांग्रेस का सूरत विभाजन किस वर्ष हुआ था? तो दोस्तों कांग्रेस का सूरत विभाजन वर्ष उन्नीस सौ सात में हुआ था। किस क्रांतिकारी ने कैदियों के लिए अच्छी सुविधाओं की मांग करते हुए चौंसठ दिनों के उपवास के बाद दम तोड़ दिया था? तो दोस्तों जतिन दास ने कैदियों के लिए अच्छी सुविधाओं की मांग करते हुए चौंसठ दिनों के बाद उपवास के दौरान अपना दम तोड़ दिया था। स्वतंत्र भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो दोस्तों स्वतंत्र भारत की पहली महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू थी।
वहाबी आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो दोस्तों वहाबी आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य भारत में मुस्लिम सत्ता की पुनः स्थापना करना था। भारतीय इतिहास में 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस किस कारण एक प्रसिद्ध तिथि मानी जाती है? तो दोस्तों महाराजा हरि सिंह द्वारा अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर किए जाने के कारण भारतीय इतिहास में 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को एक प्रमुख तिथि मानी जाती है। भारत और पाकिस्तान के बीच 1950 में नेहरू लियाकत पैक्ट पर हस्ताक्षर किस मुद्दे के समाधान के लिए किया गया था? तो दोस्तों भारत और पाकिस्तान के बीच 1950 में नेहरू लियाकत पैक्ट पर हस्ताक्षर अल्पसंख्यकों के संरक्षण के समाधान के लिए किया गया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। मासिक पत्रिका बंग दर्शन का बहरामपुर से अठारह सौ बहत्तर में प्रकाशन किसने प्रारंभ किया था? तो दोस्तों मासिक पत्रिका बंग दर्शन का प्रकाशन अठारह सौ बहत्तर में, में बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने किया था। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश सरकार के किस विषय में कहा था कि आप नहीं अंदाज लगाते कि ब्रिटिश सरकार कितनी मजबूत है, अगर कांग्रेस ब्रिटिश सरकार को चुनौती देती है तो यह सरकार पाँच मिनट में समाप्त हो जाएगी। तो दोस्तों यह विचार गोपाल कृष्ण गोखले का था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, किस क्रांतिकारी ने कहा था हमारे जीवन का उद्देश्य स्वतंत्रता प्राप्ति है, हिंदू धर्म हमारे उस उद्देश्य की पूर्ति के लिए हमारा पथ प्रदर्शन करेगा? तो दोस्तों यह कथन अरविंद घोष का था। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान वहाबी आंदोलन का प्रमुख केंद्र क्या था? तो दोस्तों स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान वहाबी आंदोलन का प्रमुख केंद्र पटना था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वामी विवेकानंद ने नाम रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब किया था? तो दोस्तों स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ सत्तानवे में किया था। स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ हुआ? तो दोस्तों बंगाल विभाजन के विरुद्ध प्रारंभ हुए आंदोलन के समय से ही सबसे पहले स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था। अठारह सौ सत्तावन के राष्ट्रीय विप्लव को कुचलने में भारत की पड़ोसी किस बाहरी ताकत ने अंग्रेजों की सहायता किया था? तो दोस्तों अंग्रेजों की सहायता करने वाला भारत का पड़ोसी नेपाल था। कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन किस बैठक में भाग नहीं लिया था? दोस्तों कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन के पहले और तीसरे बैठक में भाग नहीं लिया था, अर्थात सिर्फ दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में जन जागरण मंच की स्थापना किस राज्य में की गई थी? तो दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में जन जागरण मंच की स्थापना मैसूर राज्य में किया गया था। भारत के पूंजीपति की अलग से पार्टी बनाने का सुझाव किसने दिया था? तो दोस्तों भारत के पूंजीपति की अलग से पार्टी बनाने का सुझाव टाटा ने दिया था। ठीक है दोस्तों, टाटा अर्थात रतन टाटा ने।
भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस किस दिन प्रभावी हुआ? तो दोस्तों भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रभावी हुआ। किसान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों तेईस दिसंबर को किसान दिवस मनाया जाता है। बम्बई में All India Trade Union Congress की स्थापना कब हुई? तो दोस्तों बम्बई में All India Trade Union Congress की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी। तिलक ने यह घोषणा कब की कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा? तो दोस्तों इन्होंने उन्नीस सौ सोलह में यह घोषणा किया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। मंगल पांडे जिसने अकेले ही अंग्रेजों की खिलाफत की थी, किस ब्रिटिश इंडियन सेना से संबंधित था? तो दोस्तों मंगल पांडे बैरकपुर में स्थित चौंतीस नेटिव इन्फेंट्री इंडियन सेना से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन था? तो दोस्तों अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे। अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संबंध में द ग्रेट रिवॉल्ट नामक पुस्तक किसने लिखा है? तो दोस्तों अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संबंध में द ग्रेट रिवॉल्ट नामक पुस्तक को अशोक मेहता ने लिखा है। अट्ठारह सौ सत्तावन में इलाहाबाद में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो दोस्तों अट्ठारह सौ सत्तावन में इलाहाबाद में विद्रोह का नेतृत्व लियाकत अली ने किया था। नेक्स्ट प्रश्न मित्रों आप लोगों के लिए, किसान, विद्यार्थी तथा मजदूर किस आंदोलन के रीढ़ बने थे? तो दोस्तों किसान, विद्यार्थी तथा मजदूर भारत छोड़ो आंदोलन अर्थात क्विट इंडिया मूवमेंट के रीढ़ बने थे। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो दोस्तों अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता स्वामी सहजानंद सरस्वती ने किया था। खेड़ा आंदोलन क्या था? तो दोस्तों खेड़ा के किसानों ने महात्मा गांधी और सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में कर भुगतान न करने का अभियान चलाया था। रोलट एक्ट के विरोध में लगान न देने का आंदोलन चलाने का सुझाव किसने दिया था? तो दोस्तों रोलट एक्ट के विरोध में लगान न देने का आंदोलन चलाने का सुझाव स्वामी रिद्धानंद ने दिया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत अंतरिक्ष सरकार, सॉरी दोस्तों अंतरिम होगा यहाँ पे, कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत अंतरिम सरकार किसके नेतृत्व में गठन की गई थी? तो दोस्तों कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत अंतरिम सरकार का गठन जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में किया गया था। विद्रोही कविता किसकी रचना है? तो दोस्तों विद्रोही नामक कविता की रचना को काजी नजरुल इस्लाम ने किया है। अगला प्रश्न दोस्तों, पूर्ण स्वराज दिवस अर्थात कंप्लीट इंडिपेंडेंस डे सर्वप्रथम कब मनाया गया था? तो दोस्तों पूर्ण स्वराज छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को मनाया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, हम ब्रिटेन की तबाही की कीमत पर भारत की स्वतंत्रता नहीं चाहते हैं, कथन किसका है? तो दोस्तों यह कथन महात्मा गांधी का है। अगला प्रश्न है, दिल्ली दरबार में महारानी विक्टोरिया को कैसर हिंद की उपाधि दी गई, उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो दोस्तों दिल्ली दरबार के समय भारत का वायसराय लॉर्ड लिटन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नील दर्पण नामक किसने कब और किस उद्देश्य से लिखा था? तो दोस्तों <clears throat> नील दर्पण नाटक को दीनबंधु मिश्र ने अठारह सौ साठ में यूरोपियन नील खेत के मालिकों द्वारा बंगाल के खेतीहरों का उत्पीड़न दिखाने के उद्देश्य से लिखा गया था। किसने कहा था इतने समय से करोड़ों लोग भूख और अज्ञान में रहते हैं, मैं हर व्यक्ति को देशद्रोही समझता हूँ जिन्होंने उनके ही पैसे से पढ़कर उनके लिए कुछ नहीं किया। तो दोस्तों यह कथन स्वामी विवेकानंद का था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, पेरियार के नाम से कौन प्रसिद्ध थे? तो दोस्तों ई वी रामास्वामी नायकर को पेरियार के नाम से जाना जाता है। गुलामगिरी की पुस्तक कब और किसने लिखी थी? तो दोस्तों गुलामगिरी नामक पुस्तक को अठारह सौ बहत्तर में ज्योतिबा फुले ने लिखा था। तमिल पत्रिका कुड़ी अरासु की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो दोस्तों तमिल पत्रिका कुड़ी अरासु की स्थापना ई वी रामास्वामी नायकर द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र का कौन सा सामाजिक धार्मिक सुधारक लोकहितवादी के नाम से प्रसिद्ध हुआ? तो दोस्तों महाराष्ट्र के गोपाल हरि देशमुख धार्मिक सुधारक थे और वो दोस्तों लोकहितवादी के नाम से प्रसिद्ध हुए। शुद्ध आंदोलन किस संस्था ने प्रारंभ किया था? तो दोस्तों शुद्ध आंदोलन को आर्य समाज ने प्रारंभ किया था। लंदन में हुई गोल मेज कॉन्फ्रेंस के तीनों अधिवेशनों में कौन भारतीय नेता उपस्थित रहा? तो दोस्तों लंदन में हुई गोल मेज कॉन्फ्रेंस के तीनों अधिवेशनों में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर उपस्थित रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, कांग्रेस अधिवेशन के बारे में किसने कहा था यदि हम वर्ष में एक बार मेढक की भांति टर्राएं तो हमें कुछ नहीं मिलेगा? तो दोस्तों यह कथन कांग्रेस के बारे में बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉयल गढ़वाल राइफल्स के सैनिकों ने कहाँ निहत्थी भीड़ पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था? तो दोस्तों रॉयल गढ़वाल राइफल के सैनिकों ने पेशावर में निहत्थी भीड़ पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था। किस अधिवेशन में उदारवादी और उग्रवादी दलों में समझौता हुआ? तो दोस्तों लखनऊ अधिवेशन जो कि 1916 में हुआ था, उसी में दोस्तों उदारवादी और उग्रवादी दलों में समझौता हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ब्रिटिश समिति ने भारतीय मामलों से अंग्रेजों को अवगत कराने के लिए कौन सी साप्ताहिक पत्रिका निकाली थी? तो दोस्तों उन लोगों ने इंडिया नामक साप्ताहिक पत्र को निकाला था। अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार में विद्रोहियों का नेतृत्व किसने किया था? तो दोस्तों अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार में विद्रोहियों का नेतृत्व कुंवर सिंह ने किया था।
यह कथन किसका है कि कांग्रेस की आवाज़ जनता की आवाज़ नहीं है? तो दोस्तों यह कथन फिरोज शाह मेहता का है। यह कथन किसका है कि इस विशाल देश में कोई प्रगति संभव नहीं है जब तक कि हिंदू तथा मुसलमान दोनों मिलकर एक न हो जाएं? तो दोस्तों यह कथन एम जी रानाडे का था। अगला प्रश्न है, पूना समझौता का प्रमुख लक्ष्य क्या था? तो दोस्तों निचली जातियों का पृथक प्रतिनिधित्व करना ही पूना समझौते का प्रमुख लक्ष्य था या उद्देश्य था। अगले प्रश्न की तरफ, भारत छोड़ो आंदोलन पूर्व ब्रिटिश सरकार ने गांधी जी सहित कांग्रेस नेताओं को बंबई में गिरफ्तार करने की योजना को क्या नाम दिया गया था? तो दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन से पहले ब्रिटिश सरकार ने गांधी जी सहित कांग्रेस नेताओं को बंबई में गिरफ्तार करने की योजना को ऑपरेशन जीरो आवर के नाम से जाना जाता है। अठारह सौ नवासी में अहमदिया आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? तो दोस्तों अहमदिया आंदोलन को अठारह सौ नवासी में मिर्जा गुलाम अहमद ने प्रारंभ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, कौन सा विद्रोह 1816 में प्रारंभ हुआ तथा 1932 तक चला? तो दोस्तों कोल विद्रोह 1816 में प्रारंभ हुआ और यह 1932 तक चला। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, पूर्ण स्वतंत्रता के लिए कांग्रेस का प्रस्ताव किस वायसराय के कार्यकाल में पारित किया गया था? तो दोस्तों पूर्ण स्वतंत्रता के लिए कांग्रेस का प्रस्ताव लॉर्ड वेवल के शासनकाल में पारित किया गया था। गांधी जी के लिए किसने कहा था वह अर्धनग्न फकीर है? तो दोस्तों गांधी जी को अर्धनग्न फकीर विंस्टन चर्चिल ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, सम्राट जॉर्ज पंचम के भारत आगमन के समय वायसराय कौन था? तो दोस्तों सम्राट जॉर्ज पंचम के भारत आगमन के समय भारत का वायसराय लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय था। ठीक है दोस्तों, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय था। भारतीय स्वतंत्रता लीग का गठन किसने किया था? तो दोस्तों भारतीय स्वतंत्रता लीग का गठन सुभाष चंद्र बोस तथा जवाहरलाल नेहरू जी ने मिलकर किया था। 1920 में आर्य समाज ने किसके नेतृत्व में शुद्धि आंदोलन चलाया था? तो दोस्तों 1920 में आर्य समाज ने स्वामी श्रद्धानंद के नेतृत्व में शुद्धि आंदोलन को चलाया था। शरद चंद्र चटर्जी की किस पुस्तक के अत्यंत लोकप्रिय होने के कारण उसके प्रकाशन पर प्रतिबंध लगा दिया गया था? तो दोस्तों शरद चंद्र चटर्जी की पाथे पाथेर दावी नामक पुस्तक के अत्यंत लोकप्रिय होने के कारण उसके प्रकाशन पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। 1931 ईस्वी में बने भारतीय ट्रेड यूनियन संघ के प्रमुख नेता कौन थे? तो दोस्तों भारतीय ट्रेड यूनियन संघ के प्रमुख नेता M N Joshi, V V Giri तथा मृणाल क्रांति बोस जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय जो भारतीय सिविल सेवा अर्थात आईसीएस में सफल हुए थे? तो दोस्तों प्रथम भारतीय सत्येंद्रनाथ टैगोर थे जो अठारह सौ तिरपन में भारतीय सिविल सेवा को सफल अर्थात उसको पास करने में सफल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, अंग्रेज कब से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विरोधी हो गए? तो दोस्तों अंग्रेज वर्ष अठारह सौ सत्तासी ईस्वी से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विरोधी हो गए। स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ हुआ था? तो दोस्तों बंगाल विभाजन के विरुद्ध आरंभ किए हुए आंदोलन के समय से ही स्वदेशी आंदोलन को प्रारंभ माना जाता है। दिल्ली षड्यंत्र केस में किसके द्वारा मुखबिरी की गई थी? तो दोस्तों दिल्ली षड्यंत्र केस में दीनानाथ के द्वारा मुखबिरी की गई थी। भारत में पूंजीपतियों की अलग से पार्टी बनाने का सुझाव किसने दिया था? तो दोस्तों भारत में पूंजीपतियों की अलग से पार्टी बनाने का सुझाव टाटा ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था क्योंकि इसका स्वरूप राष्ट्रीय था। यह उक्ति किस इतिहासकार की है? तो दोस्तों यह युक्ति अशोक मेहता की है। लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किस भवन में किया गया था? तो दोस्तों लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन सेंट जेम्स पैलेस में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मित्रों, भारत में मुसलमानों के आधुनिकीकरण का कार्य किसने प्रारंभ किया था? तो दोस्तों भारत में मुसलमानों के आधुनिकीकरण का कार्य सर सैयद अहमद खान ने प्रारंभ किया था। भारत की स्वतंत्रता के समय महात्मा गांधी कांग्रेस में किस पद पर थे? तो दोस्तों भारतीय स्वतंत्रता के समय महात्मा गांधी कांग्रेस के सदस्य नहीं थे, अर्थात वो किसी पद पर भी नहीं थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य क्या था? तो दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य देसी राज्यों का विलय करना था, अर्थात भारत में मिलाना था। मुस्लिम लीग की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो दोस्तों मुस्लिम लीग की स्थापना के समय भारत का वायसराय लॉर्ड मिंटो द्वितीय था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यह कथन किसका है कि स्वाधीनता हमारा लक्ष्य है और हिंदुत्व ही हमारी यह आकांक्षा पूरी कर सकता है। तो दोस्तों यह कथन अरविंद घोष का है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, मुस्लिम लीग के अधिवेशन में किस कांग्रेस नेता ने भाग लिया था? तो दोस्तों मुस्लिम लीग के अधिवेशन में पंडित मदन मोहन मालवीय ने भाग लिया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था कि गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद सदा जीवित रहेगा? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1931 में हुए कराची अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था कि गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद सदा जीवित रहेगा। स्वाधीनता संग्राम के नेताओं में से कौन मिस्टर नैरो मेजोरिटी के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों दादा भाई नौरोजी को स्वाधीनता संग्राम के नेताओं में मिस्टर नैरो मेजोरिटी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है मित्रों, तिलक के देहावसान के अवसर पर किसने कहा था मेरा सबसे मजबूत बचाव चला गया? तो दोस्तों महात्मा गांधी ने तिलक के देहावसान के अवसर पर कहा था कि मेरा सबसे मजबूत बचाव चला गया। नायक विद्रोह कहाँ हुआ था? तो दोस्तों नायक विद्रोह बंगाल में हुआ था। कुकी विद्रोह करने वाली कुकी जनजाति कहाँ की थी? तो दोस्तों कुकी विद्रोह करने वाली कुकी जनजाति मणिपुर की थी। अगला प्रश्न है मित्रों, कौन सा राज्य अंग्रेजों के लिए दुधारू गाय कहलाता था? तो दोस्तों अवध राज्य अंग्रेजों के लिए दुधारू गाय के रूप में जाना जाता था। दांडी जहां महात्मा गांधी ने अपनी 241 मील की पैदल यात्रा समाप्त की थी, गुजरात के किस जनपद में है? तो दोस्तों यह गुजरात के भुज जनपद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों आप लोगों के लिए, ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को कौन सी उपाधि दी थी जिसे उन्होंने असहयोग आंदोलन में वापस कर दिया था? तो दोस्तों ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को कैसर ए हिंद की उपाधि दी थी जिसको उन्होंने असहयोग आंदोलन के समय में वापस कर दिया था। ठीक है दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो प्रस्ताव अर्थात क्विट इंडिया मूवमेंट किस अधिवेशन में तथा कब पारित किया था? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो प्रस्ताव को वर्ष 1942 में हुए वर्धा अधिवेशन में पारित किया था। ठीक है दोस्तों, भारत सरकार अधिनियम 1935 को चार्टर ऑफ स्लेवरी किसने कहा था? तो दोस्तों भारत सरकार अधिनियम 1935 को चार्टर ऑफ सैलरी कहकर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संबोधित किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अठारह में लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों अठारह में लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना दादा भाई नौरोजी ने किया था। 26 जुलाई अठारह सौ छिहत्तर को बंगाल में स्थापित इंडियन एसोसिएशन के प्रमुख सदस्य कौन थे? तो दोस्तों 26 जुलाई अठारह सौ छिहत्तर को बंगाल में स्थापित इंडियन एसोसिएशन के प्रमुख सदस्य आनंद मोहन बोस तथा सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों आप लोगों के लिए, कैबिनेट मिशन प्लान के अनुसार जुलाई 1946 में चुनाव किसका निर्माण करने के लिए हुआ था? तो दोस्तों कैबिनेट मिशन प्लान 1946 के अनुसार जुलाई 1946 में चुनाव संविधान सभा का निर्माण करने के लिए बनाया गया था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना राजा राम मोहन राय ने किया था। 1856 में बंगाल, सॉरी दोस्तों 1856 में बाल गंगाधर तिलक, जिन्हें लोकमान्य तिलक के नाम से भी जाना जाता है, का जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों 1856 में बाल गंगाधर तिलक का जन्म रत्नागिरी महाराष्ट्र में हुआ था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, अंग्रेजी साप्ताहिक न्यू इंडिया का प्रकाशन किसने प्रारंभ किया था? तो दोस्तों अंग्रेजी साप्ताहिक पत्र न्यू इंडिया का प्रकाशन बिपिन चंद्र पाल ने किया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत का विभाजन, सॉरी दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत का संविधान निर्माण करने की आधिकारिक मांग ब्रिटिश सरकार के समक्ष रखी, जिसे किस रूप में स्वीकार कर लिया गया? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत का संविधान निर्माण करने की आधिकारिक मांग ब्रिटिश सरकार के समक्ष रखी थी, जिसे दोस्तों 1940 के अगस्त प्रस्ताव के रूप में स्वीकार कर लिया गया था। विनोबा भावे ने भूदान आंदोलन कहाँ से शुरू किया था? तो दोस्तों विनोबा भावे ने भूदान आंदोलन का प्रारंभ नलगोंडा से किया था।
किस स्थान पर महात्मा गांधी ने अपना अंतिम उपवास किया था? तो दोस्तों महात्मा गांधी ने अपना अंतिम उपवास दिल्ली में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, अखिल भारतीय राजनीति में गांधी जी का पहला साहसिक कदम क्या था? तो दोस्तों अखिल भारतीय राजनीति में गांधी जी का पहला साहसिक कदम चंपारण आंदोलन को करना था। भारत की स्वाधीनता के समय क्या महात्मा गांधी कांग्रेस के सदस्य थे? तो दोस्तों इसका जवाब है नहीं। भारतीय मुसलमान सामान्य रूप से उग्रवादी आंदोलन की ओर आकर्षित क्यों नहीं हुए? तो दोस्तों उग्रवादियों की हिंदू अतीत का राग अलापने की नीति के कारण भारतीय मुसलमान सामान्य रूप से उग्रवादी आंदोलन की ओर आकर्षित नहीं हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत के स्वतंत्रता अर्थात स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात किसने सुझाव दिया था कि अब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाना चाहिए? तो दोस्तों भारत की स्वतंत्रता के पश्चात महात्मा गांधी ने यह सुझाव दिया था कि अब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर देना चाहिए। इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना किसके विरोध में की गई थी? तो दोस्तों इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना नेहरू रिपोर्ट के विरोध में किया गया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। चंपारण संघर्ष में किन नेताओं ने प्रमुखतः महात्मा गांधी का साथ दिया था? तो दोस्तों चंपारण संघर्ष में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तथा अनुग्रह नारायण सिन्हा ने मुख्य रूप से महात्मा गांधी का साथ दिया था। स्वतंत्रता आंदोलन के क्रांतिकारी आतंकवादियों का पहला महत्वपूर्ण साहसिक कार्य बर्रा डकैती माना जाता है। यह स्थान कहाँ है? तो दोस्तों यह स्थान पूर्वी बंगाल में पड़ता है। किस विधेयक को भारतीय गुलामी विधेयक नंबर वन कहकर पुकारा गया? तो दोस्तों सार्वजनिक सुरक्षा विधेयक को भारतीय गुलामी विधेयक नंबर वन कहकर पुकारा गया था। प्रखर राष्ट्रवादी अहरार आंदोलन किन प्रमुख नेताओं ने प्रारंभ किया था? तो दोस्तों अहरार आंदोलन को मौलाना मोहम्मद अली, हकीम अजमल खां तथा मजहर उल हक ने प्रारंभ किया था। तेभागा कृषक आंदोलन किस प्रांत में हुआ था? तो दोस्तों तेभागा कृषक आंदोलन बंगाल में प्रारंभ हुआ था। अलीगढ़ आंदोलन के जन्मदाता कौन थे? तो दोस्तों अलीगढ़ आंदोलन के जन्मदाता सर सैयद अहमद खां थे। मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कब की थी? तो दोस्तों मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले वर्ष 1940 में किया था। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन मित्रों, 1908 में छह वर्ष के कारावास की सजा किस नेता को हुई थी? तो दोस्तों 1908 में छह वर्ष के कारावास की सजा बाल गंगाधर तिलक को हुआ था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, महात्मा गांधी ने प्रथम नागरिक अवज्ञा आंदोलन किस घटना के पश्चात प्रारंभ किया था? तो दोस्तों महात्मा गांधी ने प्रथम नागरिक अवज्ञा आंदोलन को रोलट एक्ट के पश्चात प्रारंभ किया था। लॉर्ड हार्डिंग पर किस क्रांतिकारी ने बम फेंका था? तो दोस्तों लॉर्ड हार्डिंग हार्डिंग पर रास बिहारी बोस ने बम फेंका था।
प्रथम विश्व युद्ध में सैनिक विप्लव की तैयारी की सूचना अंग्रेजों को देने वाला देशद्रोही कौन था? तो दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध में सैनिक विप्लव की तैयारी की सूचना अंग्रेजों को देने वाला देशद्रोही कृपाल सिंह था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, असहयोग आंदोलन का कार्यक्रम कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वीकार किया गया था? तो दोस्तों असहयोग आंदोलन का कार्यक्रम कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में शुरू या स्वीकार किया गया था। तेरह मार्च 1940 को कांग्रेस, सॉरी दोस्तों, तेरह मार्च 1940 को क्रांतिकारी उधम सिंह ने जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित किस अंग्रेज की हत्या की थी? तो दोस्तों तेरह मार्च 1940 को क्रांतिकारी उधम सिंह ने जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित माइकल ओडायर की हत्या कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, जब दिल्ली दरबार में महारानी विक्टोरिया को कैसर हिंद की उपाधि से, इसको पुनः देख लेते हैं दोस्तों, जब दिल्ली दरबार में महारानी विक्टोरिया को कैसर हिंद की उपाधि से सुशोभित किया गया था उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो दोस्तों उस समय भारत का वायसराय लॉर्ड लिटन था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किस स्वतंत्रता सेनानी को अलीपुर सेंट्रल जेल में 1908 ईस्वी में फांसी की सजा दे दी गई थी? तो दोस्तों खुशीराम, खुदीराम बोस को अलीपुर सेंट्रल जेल में फांसी की सजा 1908 ईस्वी में दे दिया गया था। मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया था? तो दोस्तों मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस जब कांग्रेस सरकार ने त्याग पत्र दे दिया था उस समय मनाया था। अगला प्रश्न है, बी डी सावरकर को किस केस में फंसाया गया था? तो दोस्तों बी डी सावरकर को नासिक षड्यंत्र केस में फंसाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, ब्रिटिश पार्लियामेंट के किस अधिनियम के अंतर्गत क्वीन विक्टोरिया ने भारत की साम्राज्ञी अर्थात एम्प्रेस ऑफ इंडिया की उपाधि की ग्रहण किया था? तो दोस्तों द रॉयल टाइटल अधिनियम अठारह सौ छिहत्तर के अंतर्गत क्वीन विक्टोरिया ने भारत की साम्राज्ञी की उपाधि को ग्रहण किया था। अगला प्रश्न देखते हैं मित्रों, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सर्वप्रथम किसने organised war for national independence कहा था? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सर्वप्रथम बी डी सावरकर ने organised war for national independence कहा, कहा था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बंग दर्शन किसका प्रमुख समाचार पत्र था? तो दोस्तों बंग दर्शन बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय का प्रमुख समाचार पत्र था। 1905 में कांग्रेस सेवक समाज की स्थापना किसने किया था? तो दोस्तों 1905 में भारत सेवक समाज अर्थात सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। तो दोस्तों इस चीज़ को आप पुनः देख लीजिएगा कि 1905 में भारत सेवक समाज अर्थात सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है आप लोगों के लिए, बारिंद्र कुमार घोष तथा भूपेंद्र दत्ता ने कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित किया था? तो दोस्तों बारिंद्र कुमार घोष तथा भूपेंद्र नाथ दत्ता ने युगांतर नामक समाचार पत्र को वर्ष 1906 में प्रकाशित किया था। गणेश सावरकर तथा अनंत कान्हारे किस षड्यंत्र से संबंधित थे? तो दोस्तों गणेश सावरकर तथा अनंत कान्हारे नासिक षड्यंत्र केस से संबंधित थे। अगला प्रश्न है मित्रों, गदर आंदोलन का प्रमुख देश कौन सा था? तो दोस्तों गदर आंदोलन का प्रमुख देश अमेरिका था। किस व्यापार के मुकदमे के संबंध, सॉरी दोस्तों, किस व्यापारी के मुकदमे के संबंध में महात्मा गांधी अट्ठारह सौ तिरानवे में दक्षिण अफ्रीका गए थे? तो दोस्तों अब्दुल्ला सेठ के मुकदमे में महात्मा गांधी सर्वप्रथम अट्ठारह सौ तिरानवे में दक्षिण अफ्रीका गए थे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस प्रकार से अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, किसने कहा था I am with you wholeheartedly and in the term of culture I am one of you? तो दोस्तों यह एनी बेसेंट ने कहा था। नेक्स्ट है दोस्तों, चापेकर बंधुओं ने किन दो अंग्रेज अफसरों की हत्या कर दी थी? तो दोस्तों चापेकर बंधुओं ने रैंड लेफ्टी और आयस्ट की हत्या कर दी थी। अगला प्रश्न है मित्रों, कांग्रेस की पूरी वर्किंग कमेटी व अन्य कुछ नेताओं को गिरफ्तार कर कांग्रेस को गैरकानूनी संगठन कब घोषित कर दिया गया था? तो दोस्तों 9 अगस्त 1942 को कांग्रेस की पूरी वर्किंग कमेटी और अन्य कुछ नेताओं को गिरफ्तार करके कांग्रेस को गैरकानूनी संगठन घोषित कर दिया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, 9 नवंबर 1942 को किस नेता ने हजारीबाग जेल से भागकर नेपाल में केंद्रीय एक्शन कमेटी बनाकर आज़ाद दस्तों का गठन किया था? तो दोस्तों जयप्रकाश नारायण ने 9 नवंबर 1942 को हजारीबाग जेल से भागकर नेपाल में केंद्रीय एक्शन कमेटी का बनाकर आज़ाद दस्तों का गठन किया था। आज की सीरीज का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, फॉरवर्ड ब्लॉक नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों फॉरवर्ड ब्लॉक नामक संस्था की स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनतालीस में किया था। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने भारत के आधुनिक इतिहास से संबंधित 1500 से भी अधिक वन लाइनर gk क्वेश्चन को हमने कंप्लीट कर लिया है। और दोस्तों इससे पहले हम लोगों ने प्राचीन और मध्यकालीन इतिहास से संबंधित 1500 से अधिक वन लाइनर gk के महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी अध्ययन किया था। तो दोस्तों यदि आप लोगों ने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप लोग उनको जाके मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो दोस्तों क्योंकि इतिहास से संबंधित जो मैक्सिमम प्रश्न पूछे जाते हैं वह दोस्तों मध्यकालीन और आधुनिक भारत के इतिहास से ही संबंधित होते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है, आया होगा। तो दोस्तों यदि आप लोगों ने वीडियो को पसंद किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और दोस्तों अभी तक आप लोगों ने दोस्तों चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।